Dream11 me team kaise banaye, Dream11 me team banane का क्या तरीका है। तरीका आपको जब तक मालूम नहीं होगा तब तक आप Dream11 में टीम सही से नहीं बना पाओगे। आपको मन में ये सवाल उत्पन्न होगा, भाई टीम बनाने किसको नहीं पता। मैं जानता हूँ Dream11 100 में 100 आदमी खेलते हैं, उसमें से 100 में 100 को बनाने टीम आता है, लेकिन वो टीम सही तरीका से नहीं बना पाते हैं। अगर सही तरीका से वो टीम बनाते तो आज तक कितना रुपया जीत पाते या करोड़ों रुपया जीत पाते। किसी किसी ने सिर्फ एंट्री फीस भी वापस आता है, किसी को एंट्री फीस भी डूब जाता है, कोई अच्छे खासा प्रॉफिट कर लेता है, कोई पचास सौ टीम लगाने के बावजूद भी अच्छे खासा प्रॉफिट नहीं कर पाते हैं। इन भाई साहब को टीम बनाने नहीं आता है, वो सोचता है मैं सबसे बेहतरीन टीम बनाया हूँ, आज मेरा रैंक एक कर जाएगा, वो सोचकर इस तरह से टीम बना लेते हैं। लेकिन वो जब तक टीम बनाने से का बारे में नहीं जानेगा तब तक वो कोई लीग नहीं जीत पाएगा। देखिए जिस तरह से अभी चल रहा है T twenty, T twenty league, Sri Lanka league, ODI, India West Indies. अभी इंडिया वेस्ट इंडीज़ काफ़ी फॉर्म में चल रहा है, काफ़ी फॉर्म में चल रहा है। तो उस पर क्लिक करने के बाद देखिए आप लोग भी टीम बनाते हैं, ये भी टीम बनाते हैं। ये देखिए तीन टीम बनाए हैं, तीन टीम में से इनका टीम रैंक एक कर जाया गया है। आप जब टीम बनाते हैं तो आपका टीम रैंक एक नहीं करता है और आप काफ़ी परेशान होते हैं। यहाँ पर देखिए कैप्टन जो दिया है कुलदीप यादव को, सूर्य कुमार यादव को, कुलदीप यादव को वाइस कैप्टन और कैप्टन दिया है सूर्या कुमार यादव को। यादव, यादव जी को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया और ये ग्रैंड लीग जीत गया। इनमें आखिर क्या खासियत है? जब आप टीम बनाते हैं तो आप में खासियत क्या है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। कोई भी मैच है, ये नहीं है कि वेस्ट इंडीज और वो है। उससे पहले देखिए टीम बनाने से पहले कोई भी मैच, आज भी मैच है, इस पर मैं क्लिक किया हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग को गलती होता है, जो अगले मैच में, जो अगले मैच में प्रदर्शन करता है उन्हीं को अपने टीम में शामिल कर लेते हो। देखिए अगले मैच में चाहल हर प्रदर्शन किया है लेकिन वो उसका नहीं लिया है। देखिए थोड़ा बारीकी से समझिए, उससे पहले आपको कुछ चीज़ों को पता लगाना होगा। देखिए यहाँ पर जो पिच रिपोर्ट है ये बैलेंस पिच है, balance pitch good by pacer और एवरेज स्कोर 136 वेन्यू है पार्क लुधियाना फ्रंट में। यहाँ पर देखिए ये देख लेते हैं, लेकिन ये पिच रिपोर्ट सही से नहीं देख पाते हैं। पिच रिपोर्ट सबसे पहले देखना होता है। पिच तीन प्रकार के होते हैं, या तो बैटिंग पिच होता है, या तो बॉलिंग पिच होता है, या तो बैलेंस पिच होता है। देखिए बैटिंग पिच पर टीम बनाना बहुत आसान होता है, बॉलिंग पिच पर टीम बनाना बहुत आसान होता है, लेकिन क-, बहुत कठिन होता है बैलेंस पिच पर। इसीलिए मेरे दोस्तों अगर आप बैलेंस पिच पर टीम बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। इस वीडियो के माध्यम से मैं इम्पॉर्टेंट बात जो बताऊंगा और टीम बनाने का सही तरीका जो मैं बताऊंगा वो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। ये नहीं है कि नहीं करेगा। कोई भी मैच ले लो, वेस्ट इंडीज़ में ज़्यादा भीड़ है, भीड़ में आप नहीं जाना चाहते हैं। कुछ भाई साहब को ये comment आता है कि भीड़ वाले मैच में आज तक मैं जो भी एंट्री फीस लगाए हैं वो डूब गया, आज तक कोई प्रॉफिट नहीं किया है। अगर आप कोई भी प्रॉफिट नहीं किया है, आपको एंट्री फीस भी वापस नहीं आ रहा है, तो एंट्री फीस को छोड़ो, आपको दस परसेंट का प्रॉफिट निश्चित रूप से आएगा। आप स्मॉल लीग या grand league, head to head league नहीं जीत पाते हो तो एक दिन आप ग्रैंड लीग निश्चित विन कर जाओगे। इसीलिए कुछ भाई साहब का डिमांड है, भाई कुछ ऐसा मैच के बारे में बताओ जिसे लोग बहुत कम जानते हैं, उसमें ज्वाइनिंग बहुत है, भीड़ कम है। मेरे दोस्तों ऐसा कोई भी मैच नहीं है जिसमें भीड़ कम होता है। अभी कंपटीशन के दौर है, हर कंपटीशन में भीड़ ज़्यादा होता है। चाहे आप हेड टू हेड लगाइए, स्मॉल लीग लगाइए, ग्रैंड लीग लगाइए, जो टीम आप इंडिया में नहीं जानते हो वो और कंट्री में है, काफ़ी प्रचलित है। जो टीम को आप और कंट्री में जानते हो वो इंडिया में काफ़ी प्रचलित है। इस कंडीशन में आपको टीम बनाना मुश्किल होता है। इसीलिए मैं आपको कोई भी मैच, यहाँ पर देखिए लंका प्रीमियर लीग पर मैं क्लिक कर देता हूँ। लंका प्रीमियर लीग को क्लिक करने के बाद अब मैं आपको टीम बनाने के बारे में बताता हूँ। देखिए अगर यहाँ पर मैं तीन प्रकार के टीम बनाऊँगा, तीनों का तीनों शानदार रहेगा। यहाँ पर बैलेंस पिच है। सबसे पहले मैं बताऊंगा बैटिंग पिच पर। अगर बैटिंग पिच रहेगा तो किसे टीम बनाएंगे, किस प्लेयर को अपने टीम में रखेंगे, कौन सा बॉलर बैट्समैन को आउट कर सकता है, इस कंडीशन में आपको रखना होगा। अगर आपको बॉलर पिच है यानी बैटिंग पिच है तो ओपनर बैट्समैन को दोनों टीम को सेलेक्ट कर लेना है। क्यों कर लेना है मैं इसका रीज़न बताऊं। दो ओपनर बैट्समैन को सेलेक्ट कर लेना है जब बैटिंग पिच रहेगा तब। अब बॉलर किसे रखूं, देखिए जो बॉलर बैटिंग पिच रहेगा तो बैटिंग पिच में सबसे पहले शुरू शुरू में धुलाई लगता है। उसके बाद देखिए डेट ओवर वाले बॉलर को दो शामिल करना, दोनों टीम से कर सकते हैं, जो रिकॉर्ड अच्छे हो डेट ओवर में बॉलिंग करता हो। जो ओपनर करेगा उस बॉलर को फटाई होगा, वो बॉलर को तराई होगा। तो इसलिए पावर बॉलर में दो चीज़ होता है, एमरल को लिया हूँ, इन दोनों को बॉलर को अपने टीम में शामिल कर लीजिएगा। और इसे लेने के बाद देखिए अब आ जाता है ओलंडर में। ओलंडर में वैसा ओलंडर को लीजिए, जब बैटिंग पिच है जिसे बैटिंग और बॉलिंग दोनों को अच्छा प्रदर्शन करता हो, दोनों से अच्छा पॉइंट देता हो। जैसे हसरंगा, हसरंगा को जब बैटिंग करने का मौका मिलता है खाली छक्के से बात करता है, कम ही बॉलों पर अच्छा स्कोर कर देते हैं, लेकिन पाँच नंबर छः नंबर में उतरता है। इसलिए ये बैटिंग पर इसे पर तो भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस पर बॉलर ओलंडर है तो बॉलिंग पर बाई चांस बेस्ट बैटिंग पर कभी कल कैच उठ जाता है, जिसके कारण बैट्समैन में बैट्समैन आउट हो जाता है, वो कैच आउट होता है, डायरेक्ट विकेट आउट नहीं होता है। इस कंडीशन को आपको समझना होगा। अब यहाँ पर देखिए, इसे लेने के बाद देखिए ये तो मन ऐसी डेवल्स, इन सब में से इन दोनों को आप अपने टीम में देखिए इसे ले लीजिएगा। जब बैटिंग पिच रहेगा तो जो चार से पाँच नंबर में बैटिंग करेगा ऑलराउंडर, वैसा ऑलराउंडर को लीजिए, चाहे सिलेक्शन परसेंट कम हो या ज़्यादा, ये पाँच नंबर में करेगा, इसे ले लीजिएगा। इस कंडीशन में लेने के बाद अब देखिए दो बॉलर हो गया, दो ऑलराउंडर हो गया। अब बैट्समैन में देखिए, बैट्समैन में जो ओपनर को ले लिए हैं, अगर विकेट कीपर ओपनर नहीं है तो दूसरा विकेट कीपर को शामिल कर सकते हैं। जैसे फखर जमान कभी ओपनर कर देता है, बाबर आजम नहीं रहता है तो ओपनर कर देता है, बाबर आजम रहता है तीन नंबर में, फखर जमान को ले सकते हैं। लेने के बाद देखिए इसके बाद आपको डेवी मुलर को ले सकते हैं तीन नंबर में बैटिंग करने का। आज इसको लेने के बाद इम्पोर्टेंट जो है एड, ये ओपनर करता है, ये लाल मैंने देखा हूँ दो तीन मैच में, ये ओपनर करने के बाद इसे हो गया तीन दो पाँच हो गया बैट्समैन सेक्शन। अब बॉलर सेक्शन में दो हुआ है, तो ऑलराउंडर में बैटिंग है तो ऑलराउंडर में तो बॉलर चार आप पिक कर सकते हैं। अगर देखिए कि बॉलर अच्छे खासा है तो बॉलर आप चार पिक कर सकते हैं। अगर आप बैट्समैन नज़र आ रहा है, बैटिंग पिच है, आपको बैट्समैन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहा है तो आप बैट्समैन को ज़्यादा पिक कर सकते हैं, शामिल अपने टीम में कर सकते हैं। मैंने चार बैट्समैन, दो विकेट कीपर, दो ऑलराउंडर, एक बॉलर लिए हैं, तो एक और जो है एम ठाकरा को ले लिया हूँ। ये कोई भी बैटिंग पिच हो या बॉलिंग पिच, हर पिच पर ये विकेट निकाल लेता है, तो इसीलिए हम इसे लिया हूँ। अब नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद देखिए अब यहाँ पर बैटिंग पिच में कैप्टन और वाइस कैप्टन, बहुत भाई लोग क्या गलती करते हैं, हसलंगा को कैप्टन देगा, क्योंकि ये कैप्टन गलत है। ये कैप्टन क्यों गलत है, ये सेफ भी है और गलत भी है, दोनों रीजन मैं बताता हूँ। और वाइस कैप्टन दे देता है, वाइस कैप्टन इसे कैप्टन दे देगा, वाइस कैप्टन एस मलिक को, ये भी बॉलिंग करता है, इसे दे देता है। देखिए वाइस कैप्टन ठीक ठाक है, ये ओपनर बैट्समैन करेगा तो इसे आप कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। देखिए कैप्टन ये ओपनर करता है, कैप्टन इसे भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ओपनर है, वाइस कैप्टन इसे कर सकते हैं। अगर आपको कन्फ्यूज लगता है कि दोनों कंडीशन में ये उससे और बेहतरीन बैटिंग करता है, खास करके बॉलिंग भी करता है, कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं, वाइस कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं। अब सेव टीम कर दीजिएगा। सेव टीम करने के बाद देखिए आपका टीम का परव्यू इस तरह से बन जाएगा, इस तरह से बन जाएगा। इस तरह से बनने के बाद आपको ये हो गया बैटिंग पिच। बैटिंग पिच पर चार कम से कम बैट्समैन लेना चाहिए, दो विकेट कीपर लेना चाहिए, जबकि वो विकेट कीपर दो या तीन नंबर में बैटिंग करना हो। इस तरह से लेने के बाद देखिए ओलंडर चार से पाँच नंबर में जो उतरता है उसे लेना चाहिए। अब देखिए जो डेड ओवर में बॉलिंग करता है इन सबको डेड ओवर में, लास्ट डेड ओवर में जो होता है वो लास्ट ओवर में, लास्ट ओवर में बॉलिंग करने से क्यों विकेट मिल जाता है, इनका रीज़न समझाते हैं। इसलिए मिल जाते हैं जब बैट्समैन बैटिंग करते करते थक जाता है तो बॉलर जो लास्ट ओवर में होता है वो विकेट निकाल कर चला जाता है। यहाँ तो समझ गए हैं गए हैं अब बैटिंग पिच पर। अब मैं आपको बॉलिंग पिच पर टीम बनाने का तरीका बताऊंगा। मेरे दोस्तों ये वीडियो को अगर आप एंड तक देख लेते हैं तो आप बहुत आसानी से प्रॉफिट कर सकते हैं। तब बहुत खतरनाक जो है बैलेंस पिच उसके बारे में बताऊंगा। ये पर यही पर देखिए आपको मैं दूसरा टीम क्लिक करके ये बॉलिंग पिच पर जो टीम है उस पर मैं आपको क्लिक करके बताता हूँ, क्योंकि अगर आपको बॉलिंग पिच पर टीम नहीं बनाने आता है तो उस कंडीशन में काफ़ी नुकसान हो जाएगा। इसलिए मेरे दोस्तों 10 से 15 मिनट का जो वीडियो होता है उसे ध्यानपूर्वक देखा करें। यहाँ पर आप देखिए बॉलिंग पिच है, तो बॉलिंग पिच पर आपको सबसे पहले बॉलर में जाना है। बॉलर में जाना है, कम से कम बॉलिंग पिच पर पाँच बॉलर लेना है। बॉलिंग पिच रहेगा तो पांच बॉलर अपने टीम में लेना है जो कंसिस्टेंट रूप से परफॉर्म करे, चाहे ओपनर बॉलिंग करे या डेट ओवर में बॉलिंग करे या लास्ट में करे, इनसे कोई फ़र्क नहीं है, इनसे कोई वास्ता नहीं है। इसीलिए बॉलर सेक्शन में पहले एम टैगरा कभी कल एक विकेट निकालता है, कभी तीन चार विकेट निकाल लेता है। योन डंड को ले लीजिएगा, हर मैच में ये रन को रख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मेहदी हसन, ये भी अच्छा खासा है, इनका सिलेक्शन परसेंट कम है। जोर खान है, डिमस्टोन है, इन तरह से लेने के बाद देखिए एंड है, ये सब में से आपको तीन हुआ है, तीन तो हाई सिलेक्शन पर है। डी चेमरा को आपके बारे में मालूम है, इनका सिलेक्शन परसेंट कम है, अगर बॉलिंग करने का मौका मिलेगा तो अच्छे खासा बॉलिंग करता है, इसे ले लीजिएगा। या हम हनुमान मेहदी हसन को आप ले सकते हैं क्योंकि अच्छे खासे बॉलिंग करता है। इसे लेने के बाद देखिए पाँच हो गया। आप उसे नहीं लेना चाहते हैं, सेफ अगर नहीं खेलेगा तो आप सेफ बॉलर के साथ जा सकते हैं, या सेफ बॉलर नहीं तो सेफ ब्रिक्सी कैप्टन और वाइस कैप्टन बॉलर को देने का तरीका बताऊंगा ताकि आपको टीम अच्छे खासा रैंक कर जाए, आपका अच्छे खासे। यहाँ पर देखिए पांच बॉलर लेना है जब बैटिंग बॉलिंग पिच है तब। अब ओलंडर में, ओलंडर में देखिए इस तरह से आपको ले लेना है। कुछ इंपॉर्टेंट दो ड्रीम प्लेयर हुआ है, एक बॉलर में देखिए ड्रीम कार्ड प्लेयर हुआ है, तीन में एक ड्रीम कार्ड प्लेयर ले लिया हूँ। ये पर चार ऑलराउंडर लेना है, पांच बॉलर बॉलर सेक्शन में। अब बैट्समैन में देखिए दो बैट्समैन को या एक पर ये बॉलिंग भी करता है पार्ट टाइम, इसे ले शामिल कर सकते हैं। इसे करने के बाद देखिए आपको इसे शामिल कर सकते हैं क्योंकि इन दोनों को विकेट ज़्यादा है। बाय चांस अब इसे नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पर कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देने का पारी आता है। कुछ भाई साहब का मन में <clears throat> ये सवाल उत्पन्न होगा, भाई इस तरह से टीम बनाएंगे, मैं मात्र दो बैट्समैन लिए हैं, दो बैट्समैन क्या करेगा भाई? बॉलिंग पिच होता है तो उस पर विकेट गिरता है, ज़्यादा बैट्समैन लीजिएगा तो नुकसान ज़्यादा होगा। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन चाहे सिलेक्शन परसेंट हाई हो या लो हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वो जिसका सिलेक्शन परसेंट हाई होता है वो दो मैच में प्रदर्शन किया है, ये उनको <clears throat> मालूम नहीं है आपको कि वो किस तरह से किया है, प्रदर्शन किस तरह से किया है और कैसे किया है, ये तो मालूम नहीं होता है। क्या वो बैटिंग पिच पर क्या है या बॉलिंग पिच पर, ये तो मालूम नहीं है। जिनका सिलेक्शन परसेंट हाई होता है उसे अपने टीम में शामिल कर सकते हैं। अब देखिए इनका एम का बॉलर काफ़ी ज़बरदस्त है, मैं कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं, आप भी कर सकते हैं, कैप्टन इसे कर सकते हैं। अब देखिए महेश ठाकरा को सिलेक्शन परसेंट कम है, वाइस कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं क्योंकि दोनों का दोनों काफ़ी शानदार है, काफ़ी अच्छे खासा बॉलर है, इसमें कोई दुराई कोई बुराई नहीं है। सेव टीम कर दीजिएगा। सेव टीम करने के बाद देखिए आपका टीम का परव्यू अब इस तरह से बन जाएगा। देखिए भाई ध्यान से देखिएगा, इस तरह से बनने के बाद देखिए इस तरह से हो गया, ये बॉलिंग पिच का टीम हो गया। देखिए मैं इसलिए आपको तीनों टीम के बता देते हैं ताकि आपको टीम बनाने में कोई परेशानी नहीं। अब आ जाता है मेरे दोस्त बैलेंस पिच, यही तो सबसे खतरनाक पिच होता है। अगर यही खतरनाक पिच को आप ध्यान से नहीं देखेंगे तो आप कुछ भी प्रॉफिट नहीं कर पाएंगे। अब बैलेंस पिच में आ जाता है। बैलेंस पिच में कभी बैट्समैन को फेवर में चला जाता है, कभी बॉलर को फेवर में चला जाता है, कभी अच्छे खासे बैट्समैन फ्लॉप्स हो जाता है, कभी अच्छे खासे बॉलर धक्का मार पेल देता है। इस कंडीशन में आपको करेक्ट टीम पर क्लिक करना है। करेक्ट टीम पर क्लिक करना है तो <clears throat> balance pitch में ठोस जो स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज हो हमेशा प्रदर्शन करते हैं, तो भरोसेमंद बैट्समैन को भरोसा करना चाहिए। अगर बैलेंस पिच है, देखिए कि टीम में कोई टीम अपने में एक दो एक दो वॉलंडर या बैट्समैन को शामिल किया, उसे ट्राई कीजिएगा। मान के चलिए इनका रिकॉर्ड काफ़ी है, बैलेंस पिच है तो इसे अपनी टीम में रख सकते हैं। ये विकेट कीपिंग से पॉइंट देता है, अगर फ्लॉप्स हो जाएगा दो तीन कैच ले लेगा तो अच्छे खासे पॉइंट आपको दे जाएगा। इसे अपने टीम में रखने के बाद देखिए अब यहाँ पर बैलेंस पिच है तो एस मलिक को तो रखना ही है क्योंकि ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है। इसे लेने के बाद देखिए अब टेटन को लीजिएगा, ये अच्छे खासा प्रदर्शन कर रहा है। फोकर जवान को लीजिएगा। इन तीन बैट्समैन को लेना है जो कंसिस्टेंट रूप से परफॉर्म करेगा, कोई भी बॉलर को अच्छा से खेल ले। ये नहीं है कुछ बैट्समैन होता है जो स्पिनर को नहीं खेल पाते हैं, कुछ बैट्समैन होता है कुछ पेसर को नहीं खेल पाते हैं, स्पिनर को अच्छे खेल लेते हैं। जैसे रोहित शर्मा हरे है, स्पिनर को अच्छे से खेल लेता है, फास्टर स्पिनर दोनों को। विराट कोहली है, इस तरह से कुछ शुभमन गिल है, वो स्पिनर को खेलने में उसको थोड़ा कठिनाई होता है, वो विकेट गंवा देता है। इस कंडीशन में इसे लेना है। इस कंडीशन में आपको तीन बैट्समैन को लेना है जो कंसिस्टेंट रूप से परफॉर्म करता हो। अब ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए हसरंगा को लेना है, जो हसरंगा ये कर देगा दंगा, इसे अपने टीम में जाना चाहिए। टिप सी डब्ल्यू का रिकॉर्ड काफ़ी है, जिनका सिलेक्शन परसेंट कम है, इसे अपनी टीम में पिक करना चाहिए। अब डी ओ एल अगले मैच में काफ़ी अच्छे खासा विकेट निकाला है, इसे लेना चाहिए। इसे लेने के बाद देखिए अब यहाँ पर बॉलर सेक्शन में आइए। बॉलर सेक्शन में आने के बाद देखिए एम रोल को लाना चाहिए, क्योंकि यह कंसिस्टेंट रूप से आपको बैलेंस पिच होना चाहिए, जो कंसिस्टेंट रूप से उम्मीद लगा सकते हैं ये विकेट निकालने का हंड्रेड परसेंट चांस है, उसे अपनी टीम में शामिल करना चाहिए। उसे करने के बाद देखिए इंपॉर्टेंट बात है, महेश ठाकरा भी कंसिस्टेंट रूप से विकेट निकाल पाते हैं, तो इसे लेना। दो लेने के बाद देखिए आप एक ऐसा बॉलर को लीजिए जो न्यू एंट्री फिस हुआ है, जो न्यू एंट्री किया है उस टीम में उसे लेना चाहिए। जैसे सिलेक्शन परसेंट कम है, जीरो है, ये न्यू एंट्री किया है, तो इसे लेने के फ़ायदा क्या है, इससे आप क्या प्रॉफिट कर सकते हैं, इसे मैं ले आऊँ जिसका जीरो परसेंट जीरो सिलेक्शन है। इसे लेने से आपको ये प्रॉफिट हो सकता है क्योंकि टीम कुछ सोच समझ कर लिया होगा, क्योंकि अच्छे खासे इनका रिकॉर्ड होगा है, भले ग्राउंड पर नहीं है और ग्राउंड पर अच्छे रिकॉर्ड है। इस टीम का अगेंस्ट अच्छे रिकॉर्ड नहीं है, दूसरे टीम का अगेंस्ट अच्छे खासा रिकॉर्ड बनाया हुआ है। इसे लेने के बाद देखिए अब तीन बॉलर को लेने के बाद यहाँ पर एक ऑलराउंडर को आप ले सकते हैं, एक ऑलराउंडर को इसे ट्राई कर सकते हैं। इसे लेने के बाद देखिए अब नेक्स्ट करते हैं ऑलराउंडर बैलेंस पिच पर टीम बनाना तो मुश्किल होता है। अब इस कंडीशन में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी बहुत भाई लोग हसरंगा को देगा। मेरे दोस्तों जिनका सिलेक्शन परसेंट हाई हो, मैं कहूँगा उसे कैप्टन वाइस कैप्टन ना ट्राई करे। कैप्टन और वाइस कैप्टन कब ट्राई करे, जिनका सिलेक्शन परसेंट लो है वो ग्रैंड लीग के टीम बना पाएंगे। जिसका टीम रैंक क्या है वो कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई किया है। सात नाइन सौ में से एक मैच दो मैच ऐसा होता है जिसका हाई सिलेक्शन परसेंट वाले को कैप्टन और वाइस कैप्टन सुधर जाता है। नाइन्टी नाइन परसेंट या नाइन्टी अंठानवे परसेंट जो मैच होता है वो कैप्टन और वाइस कैप्टन जिसका सिलेक्शन परसेंट लो है वही ग्रैंड लीग जीत पाता है। इसीलिए आपको ध्यान देना है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी, ये बैलेंस पिच है तो बैलेंस पिच पर कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी इसे ट्राई कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट करेगा, तीन से चार नंबर में उतरेगा, ये तो ओपनर करेगा, इसे आप ट्राई कर सकते हैं और वाइस कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं, या कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं, वाइस कैप्टन इसे ट्राई कर सकते हैं। इससे क्या हुआ, ये बैलेंस पिच हो गया। मैंने एक बैट्समैन में से टीम कैप्टन और वाइस कैप्टन दे दिए हैं, एक बॉलर में से दिए दिए हैं। देखिए इस तरह से टीम बनेगा, क्योंकि मुझे मालूम है इनका सिलेक्शन परसेंट कम है और ओपनर बैटिंग करेगा और बॉलिंग भी निश्चित रूप से करता है। ये नहीं है कि जो बॉलिंग नहीं करेगा सिर्फ बैटिंग करेगा, वैसे कैप्टन और वाइस कैप्टन ना दे, अंत तो आपको जो एंट्री फीस लगाए हैं वही वापस आएगा, या तो कभी काल आपको एंट्री फीस डूब जाएगा। इस तरह से अगर आप टीम बनाएंगे तो आप कभी नहीं हारोगे, बार बार जीतोगे, हमेशा जीतोगे। मैं एक हज़ार परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको टीम बनाने के बारे में सीख गए हो, सही तरीका जान गए हो, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।